प्यारे बच्चों, नमस्ते। कैसे हो तुम सब? बच्चों, तुम अपने मित्रों के साथ ढेर सारे खेल खेलते होगे। बताओ तो तुम्हें कौन कौन से खेल पसंद हैं? विनोद, तुम बताओ तुम्हें कौन सा खेल पसंद है? अच्छा विनोद को छुपा छुपी का खेल पसंद है। रजिया, तुम बताओ। वाह, बहुत बढ़िया। रजिया को रस्सी कूद का खेल पसंद है और कबड्डी का खेल भी पसंद है। और मुकेश, तुम बताओ। अरे वाह, मुकेश को तो दौड़ का खेल पसंद है। बच्चों, तुम सबको खेल खेलने में बहुत मज़ा आता है ना? और दौड़ का खेल हमारे सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। दौड़ने से हमारी सेहत अच्छी रहती है। हमें रोज़ सुबह दौड़ना चाहिए। तुम सबको भी मज़ा आता है ना दौड़ का खेल खेलकर? जैसा कि तुम स्कूल में देखते भी होगे, जब खेल होता है उस समय प्रतियोगिता भी होती है खेलों में और जीतने पर इनाम भी मिलता है। बच्चों, क्या तुमने कभी सोचा है कि हम लोगों की तरह सब्जियां भी कोई खेल खेलती होंगी? नहीं जानते ना? हाँ, यदि सोचो इन सब्जियों के बीच दौड़ की प्रतियोगिता हो रही हो तो कौन जीत पाएगा? जानना चाहोगे? तो चलो आज हम तुम्हारी कक्षा पहली की हिंदी पुस्तक का पाठ 19 में दी गई एक कहानी दौड़ को पढ़कर सुनते हैं और इस कहानी में जानते हैं कि सब्जियां यदि वो दौड़ का खेल खेल रही हैं तो उसमें किसकी जीत हुई। ठीक है, आओ पढ़ते हैं इस पाठ को। मैं तुम्हें सबसे पहले पढ़कर सुना रही हूँ, तुम ध्यान से सुनना। पाठ 19, दौड़। आज दौड़ का दिन था। मूली, गाजर और मिर्ची दौड़ने को तैयार थे। लौकी को देखकर सभी मजाक करने लगे। लौकी बोली, मैं ही जीतूंगी। मुनगा ने कहा, फैसला तो मुझे ही करना है। तभी तेज बारिश हुई, सभी कीचड़ में फिसले, गिरने लगे। लौकी धीरे धीरे आगे चली, वह दौड़ जीत गई। तो बच्चों, कैसी लगी तुम्हें यह कहानी? आओ इस कहानी को तुम एक बार मेरे साथ पढ़ो। आज दौड़ का दिन था। मूली, गाजर और मिर्ची दौड़ने को तैयार थे।
लौकी को देखकर सभी मजाक करने लगे। लौकी बोली, मैं ही जीतूंगी। मुनगा ने कहा, फैसला तो मुझे ही करना है। तभी तेज बारिश हुई, सभी कीचड़ में फिसले, गिरने लगे। लौकी धीरे धीरे आगे चली, वह दौड़ जीत गई। है ना बच्चों, मज़ेदार कहानी। और अब इस कहानी में तुम समझ ही गए होगे कि सब्जियां दौड़ का खेल खेल रही थी और अचानक से लौकी को देखकर सारी सब्जियां हंसने लगी। उन्हें लगा कि ये तो मोटी है, ये क्या दौड़ का खेल खेल पाएगी। लेकिन लौकी ने क्या कहा, हम्म, मैं ही जीतूंगी। और फिर मुनगा ने कहा, अरे कोई जीतो या हारो, लेकिन इसका फैसला तो मैं ही करूंगा। होता है ना, जब कोई खेल हो रहा हो उसमें कुछ निर्णायक लोग रहते हैं जो देखते हैं कि खेल में कौन जीता और कौन हारा। ठीक है, तो इसमें कौन फैसला सुनाने वाला था? सही कहा तुमने, इस खेल में मुनगा फैसला सुनाने वाला था। ठीक, और क्या हुआ, जैसे ही बारिश हुई बाकी सारी सब्जियां फिसल फिसल कर गिरने लगी, लेकिन लौकी नहीं गिरी, धीरे धीरे आगे बढ़कर दौड़ जीत गई। चलो बच्चों, अब हम इस पाठ से जुड़े कुछ अभ्यास कार्य करते हैं। ठीक है, पहला अभ्यास कार्य है उचित विकल्प चुनकर सही का निशान लगाओ। अब तुम देख रहे होगे यहाँ पहले प्रश्न में कुछ विकल्प दिए गए हैं। पहला प्रश्न क्या है, सब्जियां कौन सा खेल खेल रही थीं? पहला विकल्प खो खो, दूसरा कबड्डी, तीसरा छुपा छुपी, चौथा दौड़। याद है ना इसका उत्तर? हाँ, सही कह रहे हो, इसका उत्तर है चौथा विकल्प दौड़। आगे बढ़ते हैं बच्चों, प्रश्न क्रमांक दो, दौड़ में मैं ही जीतूंगी किसने कहा? याद है, पहला विकल्प मुनगा ने, दूसरा विकल्प लौकी ने, तीसरा विकल्प गाजर ने, चौथा विकल्प मूली ने। अब बताओ। हाँ, शाबाश, इसका उत्तर है दौड़ में मैं ही जीतूंगी, यह लौकी ने कहा था, मतलब दूसरा विकल्प सही है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न तीन है, लौकी को देखकर सब क्यों हंसने लगे? क्योंकि सबने सोचा कि विकल्प एक, वह मोटी है, वह नहीं जीतेगी। दूसरा विकल्प, वह कमज़ोर है, वह नहीं जीतेगी। तीसरा विकल्प, वह बीमार है, वह नहीं जीतेगी। चौथा विकल्प, उसे दौड़ना ही नहीं आता, वह नहीं जीतेगी। अब बताओ इसका सही उत्तर क्या हो सकता है? हाँ, सही कहा तुमने, इसका उत्तर है सब सब्जियों को लग रहा था कि लौकी मोटी है, वह नहीं जीतेगी, तो इसका पहला विकल्प सही है। अगला प्रश्न, सब सब्जियां फिसलकर गिरने लगी क्योंकि वे बहुत कमजोर थीं, वे बहुत थक गई थीं, वे बहुत भारी थीं, वे कीचड़ में फिसलने लगी थीं। याद है ना इसका उत्तर? हाँ, सही विकल्प है चौथा, वे कीचड़ में फिसलने लगी थीं। अगला प्रश्न है बच्चों, दौड़ में किसकी जीत हुई? पहला विकल्प मिर्ची, दूसरा विकल्प आलू, तीसरा विकल्प लौकी, चौथा विकल्प मुनगा। इसका सही उत्तर क्या है? तीसरा विकल्प लौकी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों। अभ्यास कार्य में अगला प्रश्न है, सब्जियों के चित्र पहचान कर उनके नाम लिखो। अब देखो कौन-कौन से चित्र हैं। पहला चित्र है लौकी का, दूसरा चित्र है मूली का, तीसरा चित्र है बैंगन का और चौथा चित्र है भिंडी का। आगे बढ़ते हैं बच्चों, अब मैं तुम्हें इस पाठ से जुड़े कुछ गृह कार्य देती हूँ। जैसे इस पाठ में हमने ड़ वर्ण का अभ्यास किया, तो पहला प्रश्न है गृह कार्य का, ड़ वर्ण को पहचान कर गोला करो। अब ये कौन-कौन से शब्द हैं? डमरू, गाड़ी, डगमग, घड़ी, साड़ी, डगर, डाली, लड़ी, गड़गड़, कड़क, सड़क, पकड़। अब देखो बच्चों, ड और ड में क्या अंतर है? ड, ड के नीचे आगे पीछे कोई बिंदी नहीं है, लेकिन ड़ में देखो नीचे छोटी सी बिंदी लगी है, यही ड़ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बच्चों। गृह कार्य का अगला प्रश्न है, लौकी, टमाटर और मुनगा का चित्र बनाकर रंग भरो। ठीक है, ये काम तो तुम्हें बहुत मज़ेदार लगता है। अगला प्रश्न है, मिट्टी से लौकी, टमाटर और भिंडी बनाओ। हमने पिछली कक्षा में मिट्टी से खिलौने बनाए थे ना, अब की बार तुम्हें मिट्टी से सब्जियां बनानी हैं। ठीक है बच्चों, गृह कार्य का एक अगला प्रश्न है कि तुम्हें दी गई कविता को पढ़ना है और ये कविता पहले मैं तुम्हें पढ़कर सुनाऊंगी। यह कविता तुम्हारे पाठ्य पुस्तक में भी दी गई है, ठीक है? तो ध्यान से सुनो और देखो कि यह कविता कैसे करनी है। हमने तीन चीज़ें देखी दादा, तीन चीज़ें देखी। हमने तीन चीज़ें देखी दादा, तीन चीज़ें देखी। एक डाल पर थी एक मकड़ी, लकड़ी पर बैठी थी मकड़ी, मकड़ी खा रही थी ककड़ी। लकड़ी मकड़ी ककड़ी, मकड़ी ककड़ी लकड़ी, ककड़ी मकड़ी लकड़ी। हमने तीन चीज़ें देखी दादा, तीन चीज़ें देखी। हमने तीन चीज़ें देखी दादा, तीन चीज़ें देखी। एक खेत में थी कुछ बालू, बालू पर बैठा था भालू, भालू खा रहा था आलू। बालू भालू आलू, भालू आलू बालू, आलू बालू भालू। हमने तीन चीज़ें देखी दादा, तीन चीज़ें देखी। मज़ा आया ना बच्चों कविता सुनकर? अब इस कविता को पढ़कर अपने घर के लोगों को सुनाओ और ऐसे ही हाव भाव से कविता को गाओ। ठीक है बच्चों, जल्दी ही मिलेंगे हम अगली कक्षा में।